Hello friends, welcome to my channel, Fernandes Teacher की English Class, Pamela Fernandes Teacher Year. Students, I am very happy that you have given me a very good response for my first video. आज हमारी class का second day है, और आज मैं आपको थिकाने वाली हूँ कि आप कैसे अपने आपको इंटर्ड्यूस करें. और आप तो जानते ही हैं कि मेरे सीखाने का तरीका एक्तम सिस्टेमाटिक और इसी होता है, ताकि आप मैंने जो सीखाया है वो इंग्लिश अपने प्राक्टिकल लाइफ में बहुत इसीली यूज़ कर सकें. So, let's start with the class. Friends, मेरे वीडियो से आप अपने इंग्लिश का नॉलेज बढ़ा सकते हैं और इसके अलावा मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे वाट्सप और टेलिग्रम चैनल का लिंक भी दिया है. आप इन में से कोई भी एक चैनल को जॉइन कर सकते हैं और दूसरे लेर्नर्स के साथ चाट और इंटराक्ट कर सकते हैं. Please don't forget to subscribe to my channel and to press the bell icon for notification. अपना परीचे कैसे दें ये आज आज आप सीखेंगे. जब आप किसी को मिलते हैं तो सबसे पहले आप उसे विश करते हैं. जैसे सुबे से लेकर सुबे के ग्यारा बजे तक आप गुड बॉनिंग ऐसे विश कर सकते हैं. ग्यारा बजे से लेकर शाम के चार बजे तक गुड आफटरनून और चार बजे से आगे रात तक आप गुड इवनिंग यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे आपको एक बात याद रखनी है कि गुड नाइट हम किसी को नहीं बोलते हैं जब हम उसे मिलते हैं अगर मैं किसी को मिल रही हूँ तो अगर शाम के बहुत लेट हो चुका होगा आट बजे नौ बजे तभी भी मैं जब उनको मिलूंगी तब गुड नाइट ऐसे नहीं बोलूंगी मैं उन्हें बोलूंगी गुड इवनिंग और गुड नाइट कब यूज़ करते हैं गुड क्लोस कर रहे होंगे तब आप गुड नाइट यूज़ करेंगे ओके ये बात अच्छे से याद रखना गुड नाइट के अलावा आप ऐसे भी बोल सकते हैं उनको जब आपका मीटिंग खतम हो जाएगा तब that it was nice meeting you good to meet you see you soon ऐसे वर्ज भी आप यूज़ कर सकते हैं और दिन में आप जब किसी को मिलें तो आप ऐसे बोल सकते हैं उनको that it is my pleasure meeting you याने आप से मिलकर मुझे खुशी हुई और अलग भी तरीके हैं जैसे आप उन्हें विश कर सकते हैं जैसे for example आप किसी को मिलते ही बोल सकते हैं वाउ it is nice meeting you ये वर्ड ये sentence आप मिलते हैं तबी ब आप यूज कर सकते हैं या फिर जब आपका meeting खतम होके आप भी चड़ेंगे तबी भी यूज कर सकते हैं और have a good day याने आपका दिन अच्छा हो have a nice day ये sentences भी आप यूज कर सकते हैं इसके बाद आप अपने आपके बारे में ज्यादा जानकारी दे सकते हैं for example आप अपना आप नाम बताएंगे इस तरीके से I am Pamela Ferrandis और फिर आप कहां रहते हैं ये बता सकते हैं I am from Mumbai या फिर I live in Mumbai ओके फिर इसके बाद आप बताएंगे आपका profession for example आप बता सकते हैं I am a teacher by profession अगर आप कोई profession में हो तो वो profession का नाम बताएं ओके और आप अगर कहीं पे job करते हैं तो आप बोलेंगे I work for Godrej as a manager मतलब मैं Godrej company में manager के तरफ से manager के post पे काम कर रहा हूँ ओके और अगर आप एक student है तो आप बोलेंगे I am a student I am in class 10th ऐसे आप अपने आपको introduce कर सकते हैं और फिर अगर आपको ये बताना है कि आपका जन्म कहीं और हुआ है लेकिन आप अभी कहीं और रहे हैं तो आप इसे ऐसे बता सकते हैं I am from Goa but now I have settled in Mumbai याद रखे आप बोलेंगे आपके जगह का जो आप बहुन होगे उस जगह का नाम और अभी आप जहां रहे हैं वैसे मैं तो सिर्फ ये example दे रही हूँ अब कही कही इस बात को बताना जरूरी नहीं है कि आप married है, unmarried है और कही कही इस बात को बताना जरूरी होता है तो आप शादी शुदा है या आप कैसे बोलेंगे I am married, I am unmarried ये भी ठीक है और इसके अलावा आप थोड़े अच्छे तरीके से ऐसे बोल सकते हैं that I am a bachelor, मतलब जिन लड़कों की शादी नहीं हुई है, उन्हें इंग्लिश में bachelor कहते हैं, और जिन लड़कियों की शादी नहीं हुई है, उन्हें कहते है spinster, तो अगर एक लड़की है, तो वो बोलेगी, I am a spinster, याद रखिये, लड़कियों को कभी bachelor ये word यूज़ नहीं करते हैं, तो जिनने इंग्लिश अच्चे से नहीं आते हैं, वो मेल्स को भी bachelor बोलेंगे और फीमेल्स को भी bachelor बोलेंगे, लेकिन ये गलत है, टोटली गलत है, सुनने वाला जट से समझ जाएगा कि आपको English नहीं आ रही है तो इसके लिए याद रखिए तो girls को यूज़ करेंगे spinster और boys को आप word यूज़ करेंगे bachelor इसके अलावा आप अपने hobbies के बारे में भी बता सकते हैं like my hobbies are अगर आप एक से ज्यादा hobbies के बारे में बताएंगे तो आप बोलेंगे are याने दो my hobbies are cooking and traveling और अगर आप एक ही hobby के बारे में बता रहे हैं तो आप is use करेंगे is is my hobby is cooking तो यह याद रखना is और are इसके अलावा आप आपके आगे के life के बारे में बोलना चाते हैं तो आप बोल सकते हैं my ambition is to become a good businessman a successful businessman ambition मतलब महत्व कांग्शा तो आप इसके बारे में भी बोल सकते हैं आपके ambition के बारे में इसके अलावा अगर आप बोलना चाते हैं कि आप को आपके कितने बच्चे हैं तो आप बोल सकते हैं I have two children या three children जो है आप ऐसे बोल सकते हैं लेकिन यह याद रखना कि जहां पर यह सब आपके personal details बोलना जरूरी है वही पर आप personal details बोलेंगे और जहां पर जब general conversation है वहां पर आप अपना ज़्यादा personal details बोलना बता देंगे where do you stay या फिर ऐसे भी पूछ सकता है where do you reside तो आपको याद रखना है live stay reside यह तीनों लोगों को यह word पता नहीं है जो मैं आपको अभी बताने वाली हूँ native place तो अगर आपको कोई पूछे where is your native place native place मतलब आपका गाउं आपका घर जहां पर आप पैदा हो गए हैं उस जगह को बोलते हैं native place तो आप बताएंगे उसको उनको आपके native place के बार में for example my native place is up my native place is goa जो भी है आप उसके बार में बता सकते हैं तो अगले बार native place सुनके आप सोच में मत पढ़िये आप confidence से उनको answer कर दीजिए फिर अगर पूछेंगे what is your profession profession मतलब आप क्या काम करते हैं तो आप अपने profession के बार में बताएंगे जैसे मैंने आपको पहले ही सिखाया है and what is your ambition ambition मतलब महत्व कांक्षा आप आगे चल कर क्या करना चाते हैं तो आप उसके बार में बताएंगे अगर आप student है तो आप बोल सकते हैं my ambition is to become an IAS officer या जो भी है ओके आप अपने ambition के बार में उनको बताएंगे अब मैं आपको सिखाने वाली हूँ कुछ important words जो manners की तरीके से English में use होते हैं जैसे की thank you हम thank you कब use करते हैं आपको पता ही होगा जब हमको किसी को शुक्रिया करना होता है तब हम use करते हैं thank you और next important word is please आपने देखा होगा English language में please and thank you इसका ज्यादातर इस्तमाल करते हैं हिंदी में हम इतना ज्यादा किसी को शुक्रिया ज्यादातर नहीं करते हैं बट English में ज्यादा thank you please यह words का usage हमेशा होता है अब और एक बात अगर आप किसी के हाँ पे गए और उन्हें ने आपको कुछ offer किया now for example अगर मैं कहीं गई और उन्हें ने मुझे पूछा would you like to have some tea याने आप चाय पीना पसंद करेंगे क्या तो मैं मुझे नहीं पीना होगा तो मैं उनको सिर्फ no ऐसे नहीं बोल सकती हूं लेकिन वो अच्छा नहीं लगेगा तो अगर मुझे किसी को माना करना है किसी चीज़ के लिए तो मैं क्या बोलूँगी अगर उनों ने मुझे पूछा Will you like to have some tea? तो मैं बोलूँगी No, thank you सिर्फ no ने बोलना है, आपको इसके आगे बोलना है No, thank you और अगर आपको चाई पी नहीं है तब आप क्या बोलेंगे Yes, please मतलब अगर वो पूछेंगे Will you like to have some tea? तो आप बोलेंगे Yes, please इसके अलावा बहुत सरे words हैं For example, excuse me Excuse me, आप तभी यूज़ करेंगे जब अगर समझो मतलब कोई आपको way block कर रहा है, आपको निकल जाना है For example, Hindi में मैंने एक word सुना है, जो मुझे personally पसंद नहीं है Hindi में अगर किसी को ऐसे बोलना होगा कि side देने के लिए, तो word यूज़ करता है मतलब सब नहीं, उसमें कोई ऐसे भी हैं, जो अच्छे words यूज़ करते हैं बट कोई-कोई ऐसे words यूज़ करते हैं इसे थोड़ा confusion हो जाते हैं कि कौन पहले निकलेगा, तो good manners यह है कि हम लेडिस को पहले जाने दे, और अगर आपको, या जन्स भी हो और आप उनको पहले जाने देना चाहते हैं, तो आप उनको बोलेंगे after you मतलब आपके बाद, यानि आप पहले जाईए, और फिर मैं आपके पीचे आता हूँ, तो यह सब manners है, ओके, और इसके अलावा, अगर कोई बात कर रहा है, और आपको उनकी बात clearly समझ में नहीं आई, ओके, तो जैसे हिंदी में क्या बोलेंगे हैं जी, ऐसे बोलते हैं, कि इंग्लिश में आप बोलेंगे pardon please, ओके, pardon please, तो वो आदमी या जो भी है, वो समझ जाएगा कि आपको उनकी बात ठीक से समझ में नहीं आई, और वो बात को repeat करेंगे ओके, इसके अलावा, जब आपको कोई thank you बोले, तो आपको बोलना चाहिए you are welcome, ओके, तो आप बोलेंगे you are welcome, और कोई अगर आपको thank you बोले और आपको, अगर उसे ऐसे response करना है कि कोई बात नहीं, मुझे खुशी हुई आपको help करके, तो जब वो thank you बोलेंगे तो आप बोलेंगे, it's my pleasure मतलब, मुझे आपकी मदद करके खुशी मिले, अब यहाँ पर एक important चीज मैं आपको बोलना चाती हूँ, sorry sorry ये दो तरीके से use होता है पहला sorry आपको पता होगा, जब आपसे कोई गलती हो जाती है, तब आप किसी को बोलते है sorry, ओके, ये पहली बात होई दूसरा sorry, एक अलग sorry होता है, for example अफसोस, उसको भी sorry बोलते हैं for example, अगर कोई गुजर गया और हमको उसके बारे में, उनके बारे में announcement करनी है तो हम बोलेंगे I am sorry to inform you that Rahul's grandfather is no more मतलब मुझे ये announce करने के लिए दुख हो रहा है, खेद हो रहा है, तो आप जब भी कोई bad news देंगे, तो आप बोलेंगे I am sorry to inform you और आगे आप वो news सुना देंगे इसके अलावा जब आप कोई bad news सुनेंगे for example, किसी और ने आपको आके कोई bad news सुनाई, तब आप बोल सकते हैं, oh sorry to hear that, मतलब यह सुनके मुझे दुख हुआ okay friends, इसके अलावा, आप खुशी के मौके पे, अगर किसी को कोई success मिला है, तो आप use कर सकते हैं, congratulations आपको तो यह पता ही होगा, आपने कहीं बार use भी क्या होगा, congratulations और फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं I am happy for your success मतलब आपको जो success मिली उसके वज़े से मुझे खुशी मिली, ऐसे use कर सकते हैं, और birthday के लिए तो आपको पता है happy birthday वो तो use करते ही है okay, इसके अलावा आप किसी को wish कर सकते हैं, थोड़े अलग तरीके से, many happy returns of the day ऐसे भी आप बोल सकते हैं, okay सिर्फ happy birthday बोलना, यह common बात है इसके अलावा आप बोल सकते हैं, many happy returns of the day और जब किसी की शादी की साल गिरा है तब आप बोलेंगे, happy wedding anniversary, okay wedding, आप please clearly प्रणाउंस किजिए, बहुत सारे लोग wedding और welding इसमें confused होते हैं तो आप clearly बोलेंगे, happy wedding anniversary और बड़े में आप ये भी बोल सकते हैं, may you have many more मतलब आप आगे आपके life में ऐसे बहुत सारे आपके बड़े आएं का मतलब आप बहुत साल जीएं, उसका वो मतलब होता है ओके इसके अलावा जब कोई festival होता है, तब happy diwali, तो आप भी फिर से happy diwali बोल सकते हैं, या फिर अलग तरीके से अगर आपको wish करना है तो आप बोलेंगे wishing you the same, मतलब आपको भी happy diwali, बट यह थोड़ा सा अलग तरीका है बोलने का, happy diwali को भी बोले, तो आप या तो happy diwali बोल सकते हैं या फिर आप बोल सकते हैं wishing you the same, okay same, all festivals के लिए वही है, और particular festival, और समझो ऐसे festival है, जो एक दिन से ज्यादा चलता है, for example, अगर diwali है तो diwali के main दिन छोड़ के दूसरे जो दिन होते हैं आप तभी बोल सकते हैं मतलब दिवाली का main दिन निकल चुका लेकिन क्योंकि Christmas almost शुरू होता है 24th December से लेकर 1st January तक तब 25th को जब main Christmas होता है तब हम wish करते हैं Happy Christmas, Merry Christmas और फिर 25th से लेकर 31st या 30th तक हम wish करेंगे Seasons, Greetings ऐसे कहेंगे तो friends, I hope आपको आज का class अच्छा लगा होगा और आपने कुछ नया सीखा होगा तो फिर next class में हम मिलेंगे और मैं लेकर आने वाली हूँ ऐसा ही important topic और आगे चल कर कुछ classes में मैं आपको grammar भी सीखाने वाली हूँ लेकिन grammar सुनके आप डरियेगा नहीं क्यूंकि मैं आपको बहुत easy तरीके से grammar सीखाऊंगी जिससे आपको grammar सीखने में बहुत अच्छी तरीके से interest आ जाएगा और फिर आप अपने sentences बीना किसी grammatic mistakes के बोल सकेंगे तो तब तक मैंने जो आज आपको सीखाया है उसको आप practice कीजिए और अगर हो सके तो आप उसको use भी कीजिए बाई